है फ्रेंट्स आज में आपको टॉप डेन बेस्ट एक्षन थिर मुवी के बार में बताने वाला हूँ जिसे देखने पे आपकी सासे थम जाएगी इस रिष्ट की सभी मुवी ज ओसम है आपको इन फिल्मों में बेहतरिन एक्षन, कार चेजिंग, कॉमबेट फाइटिंग और और यह मुवी रॉटन टोमेटोज पे 87% फ्रेस है यह मुवी कहानी होती है दोस्तो एक ट्रेन इंजिनियर और एक कंड़क्टर की जो कि एक केमिकल से भर ट्रेन को अपने कंट्रोल में करने की कोशिज करते हैं जो कि अब कंट्रोल से बाहर हो चुका है और अगर यह ट्रे आपको मिस नहीं करनी चाहिए इंडीवी पर मुवी को कुछ खास रेटिंग तो नहीं मिली है बट दोस्तो मुवी काफी इंट्रेस्टिंग है यह मुवी कहानी होती है काफी अमीर आदमी की जो कि अब दुनिया के नजरों में मर चुका है और अब कुछ योगों के साथ ए जो की बेवी का क्यारे करते हैं और साथ में है जैमी फोक्स जिनका मुवी में कुछ मिंटो का रोल है तो यह मुवी कहानी होती है एक बड़े ही माहिर ड्राइवर बेवी की जो की दोस्तो डॉक नाम के एक आदमी के लिए काम करता है और बैंक रिउटने के बाद उसके यो मुवी है जो की 2002 में आई थी और ये दोस्तो एक बहुत ही अच्छी मुवी है आयम निवी ने मुवी को 7.9 इस्टार सी रेटिंग दी है और रॉटन टोमेटो प्या मुवी 83% फ्रेस है यह मुवी कहानी होती है एक आदमी की जो की फिल्म के सुरुआत में समुद्र के किना कुछ योग को मिलता है और उसके यादास्त जा चुकी होती है धीरे धीरे उसे अपने बारे में याद आना सुरूर होता है और वो अपनी आइडेंटिटी के खोज में निकल परता है जहां उसे अपने बारे में काफी चौका दिन वाली बाते मालूम होती है और साथी दोस साथ काफी सारे actor's lead role में देखने को मिलते हैं ये film दोस्तों Fast and Furious Ridge की movie है तो no doubt आपको powerful action के साथ awesome car changing scenes देखने को मिलने वाली है तो film में दोस्तों Dominic की team एक program को गलत हाथों में जाने से रोकने की कोशिश करते हैं साथ ही दोस्तों उसे काफी बड़ी program सरी सामना करना होता है ये number 5 age of tomorrow number 5 पे हैं दोस्तों Tom Cruise की science fiction action movie age of tomorrow जिसके बार में हम इस वीडियो में भी बात कर चुके हैं तो 7.9 IMDB rating के साथ age of tomorrow एक mind blowing movie है जिससे आपको एक बार देखनी चाहिए ये movie दोस्तों कहानी होती है एक officer की जो कि ये time loop में फसा होता है और अब उसे alien से अर्थ को save करना होता है number 4 इप मैं एक इस्टर्स की IMDB rating के साथ इप मैं एक biographical master art movie है जो की awesome master art fight से loaded है ये movie दोस्तों इप मैं नाम के एक famous master art teacher के उपर best है जिनके बार में कहा जाता है कि इन्हों ने बुलसरी को भी master art सिखाया था वैसे इप मैं मुवी स्रीज में total 4 movies है और यही स्रीज की पहरी 1937 की Japanese innovation के समय की कहानी दिखाई गई है जब इप मैं का सहर उनके कबजे में होता है इस मुश्किल समय में भी किस तरह से इप मैं घुटने नहीं तेखते और संगर्स करते हैं यह आपको मुवी में दिखाया गया है तो नमबर 3 पे हैं एक awesome action aspire 3 movie जैसे IMDV पे 7.4 stars की rating मिली है और movie के leader में है Tom Cruise तो agent Ethan Hunt की एक और mission impossible movie है जिसमें वो खतरनार syndicate के मौजिद्री को प्रूव करने और उनके next attack को रोखने की कोशिज करते हैं तो movie दोस्तो action और stunt से भरे हुई है और साथ में आपको काफी सारा three scenes इस movie में देखने को मिलती है तो अगर आप एक बहतरीन franchise movie को miss नहीं करना चाहते तो आप इस movie को एक बार जरूग देखना नमबर 2 Extraction एक action movie है जिसके रीडोल में है one and only Chris Hemsworth movie दोस्तों एक कमारी की movie है जिसमें action ही action देखने को मिलता है और movie में हमें इंडिया के दो best actors पंकज ट्रिपाथी और रंडी पोहुटा देखने को मिलते हैं जिनसे fun double हो जाता है तो movie कहानी होती है एक dawn की जिसके बेटे को kidnap किया गया है और उसे बचाने का काम एक खतरनाक आदमी को दिया जाता है जिसके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं होता तो movie दोस्तों पूरी तरह से खुन खराबा से भरी हुई है और movie की सभी action scenes काफी powerful है और movie में हमें Chris Hemsworth की बेहतरीन acting देखने को मिलती है अब बात करते हैं दोस्तों इस रिष्ट के number one movie की तो number one पे है John Wick बात हो दोस्तो best Hollywood action movie की और John Wick का नाम ना ऐसा हो ही नहीं सकता तो John Wick दोस्तो 2014 की एक action thrill movie है जो की दोस्तों कहानी होती है एक dangerous man John Wick की जो की अपने wife को खोने के बाद काफी depressed होता है इसी बीच दोस्तों एक आदमी John को उंगी करता है और John उस आदमी को खत्म करने के काम पे निकल परता है अगर दोस्तों आपको best action और combat scene देखना है तो इस movie को आप miss मत करना है यह बिको ही different action movie है जो की आपको एक बार देखनी चाहिए तो यह थी दूस्तों top 10 best action theory movies I hope कि यह video आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो इसे like करें, share करें और चानल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही best movie के recommendation मिलती रहे and thanks for watching